चलिए तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज के वीडियो में हम लोग बायोकेमिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे। वैसे क्वेश्चन जो आने वाले एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, जैसे यदि आप R R B paramedical की तैयारी कर रहे हो या स्टेट government paramedical की तैयारी कर रहे हो तो उनके लिए ये बायोकेमिस्ट्री के सारे क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें जिससे इसका ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट आपको मिल सके। तो चलिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the primary function of enzyme in biochemical reaction. Biochemical reaction में जो प्राइमरी फंक्शन होते हैं एंजाइम्स के वो क्या होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, to speed up chemical reaction. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में बोल रहा है the molecule that store genetic information in cell. आपको पूछा है वो कौन सा मॉलिक्यूल है जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन को सेल में स्टोर करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डी एन ए। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं। थर्ड में पूछा जा रहा है कि which of the following amino acid contain sulphur. आपको पूछा जा रहा है इसमें से कौन सा अमाइनो एसिड है जिसमें सल्फर कंटेन करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मिथायोनिन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। The main function of haemoglobin in red blood cell is to. आपको पूछा जाए जो रेड ब्लड सेल है उसके मेन फंक्शन क्या होंगे? तो रेड ब्लड सेल में हीमोग्लोबिन का मेन फंक्शन होता है ट्रांसपोर्ट करना ऑक्सीजन का, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देख लेते हैं। फाइव में पूछा जा रहा है the process by which glucose is broken down to pyruvate producing A T P is called. पूछा जा रहा है वो कौन सा प्रोसेस है जिसमें ग्लूकोज ब्रेक डाउन होता है ग्लूकोज का और उसमें ब्रेक डाउन होकर वो पायरुवेट और साथ में ए टी पी का प्रोडक्शन होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ग्लाइकोलाइसिस। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? ग्लाइकोलाइसिस। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। सिक्स में पूछा जा रहा है कि which vitamin is essential for blood clotting. आपको पूछा जा रहा है कि ब्लड क्लोटिंग के लिए कौन सा विटामिन एसेंशियल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, vitamin K. Vitamin K जो है वो एसेंशियल होता है ब्लड क्लोटिंग के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। सेवन में पूछा जा रहा है P H of a solution is a measure of its. जो पी एच होता है सॉल्यूशन में वो किसको मेजर करता है? तो सॉल्यूशन में जो पी एच होता है वो पी एच क्या करता है? मेजर करता है हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन को, यानी ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। एट में पूछा जा रहा है in which organelle does the citric acid cycle take place. आपको पूछा जा रहा है वो कौन सा ऑर्गेनल है जहां पे साइट्रिक एसिड साइकिल जो होगा फॉर्म होगा। साइट्रिक एसिड साइकिल जो होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। ठीक है, तो आपको याद रखना है माइटोकॉन्ड्रिया में जो है वो साइट्रिक एसिड साइकिल परफॉर्म होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा जा रहा है कि which type of bond is primarily responsible for secondary structure of protein such as alpha helix and beta sheets. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हाइड्रोजन बॉन्ड। ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्ड जो होता है वो प्राइमरीली रिस्पॉन्सिबल होता है सेकेंडरी स्ट्रक्चर के लिए प्रोटीन के। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। ये हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा जा रहा है which enzyme is responsible for catalysing the first step of glycolysis. यानी फर्स्ट स्टेप जो ग्लाइकोलाइसिस है उसमें कौन सा एंजाइम रिस्पॉन्सिबल होगा उसको कैटालाइज करने के लिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हेक्सोकाइनेज, यानी option A is the right answer. तो आज की वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।